आई गाइस में वीडियो में आप सभी से फिर से मिलने को आई हूँ और आज हम कोशिका के बारे में एकदम डीटेल में पढ़ेंगे आप सबसे पहले जान जाएए कि कोशिका होती क्या है तो कोशिका हमारे सरीर की आधारबूद और सुचमतम इकाई है हमारे सरीर की क्या है कोशिका आधारबूद और सुचमतम इकाई है बीना कोशिका के हमारे सरीर का निर्मार संभव नहीं है कोशिका की खोज किसनी की थी? संसोरो 655 इस्ट्वी में राबर ठूक ने कोशिका की खोज की थी इन्होंने प्याज की जो अनुप्रस कार्ट का छिलका होता है उसी में उसी पे क्या देखा है इन्होंने कि इन्होंने मधुमक्षी के छत्ते जैसे इन्हें गोल गोल से उंगली के अंग उठी की चापा की तरह इन्हें दिखाए दिये जिनको इन्होंने किसका नाम दे दिया कोशिका का नाम दे जिया इन्होंने कार्ग पे देखा था ठीक है तो उसको कोशिका का नाम दे दिया लेकिन इन्होंने जिस कोशिका की खोच की जिस 1665 में वह एक मृत की खोच थी इसके बाद जर्मनी के वे ज्यानिक ठीक है एंटोनी Bonn living hawk ने जीवित कोषिका की २ुम इंदों किस कि थी। माइको प्लाजमा की और रेड बलड सेल्स में इन्हों ने क्या देखा छोटे छोटे बी बाडून उने दिखाये दे जिसको इन्होंने कोशिका का नाम दिया आपसे भी को इतना शमझ में आ गया गा कोशिका क्या है कोशिका हमारे जीवन की सबसे आधार सकतेश एधार विनली कोशिका क्या विह सबинов के स्खहर्ण से नहीं करके हैं कोशिका का सिध्धान था दो वैग्यानिक स्लाइटें ने वं स्वाननी दिया है चीक है स्लाइटें और स्वान का यही सिध्धान था कि जिस प्रकार एक घर बनाने के लिए इट क्या होशकता होती है उसी प्रकार हमारे सररी के निर्माड के लिए कोशिका क्या होशकता होती है यहाँ पर हम इट कोशिका से ले सकते हैं और धेर सारे जब इट मिलते हैं तो किसका निर्माड होता है एक दिवाल का तो उसी प्रकार जब धेर सारी कोशिका एक साथ मिलेंगी तो किसका निर्माड होगा एक दीवाल अर्थात एक किसका निर्माड होगा उतक का निर्माड होगा ठीक है और जब दो तीन दीवार साथ में हो जाएंगी तो क्या बनेगा एक कमरा बनेगा तो उसी प्रकार जब धेर सारे संयोजी उतक एक साथ अभीक्रिया करेंगे या फि जब धेर सारे कमरे को एक साथ में मिला देंगे तो क्या बनेगा घर तो उसी प्रकार जब धेर सारे अंग को साथ में मिला देंगे तो हमारा सरीर बन जाएगा आई होप आप सभी को इतना समझ में आ गया होगा अब हम आपको आगे का भी बताते हैं ठीक है कोशिका के मुख् परते हैं कोशिका के बाहर एक इस story कर्mal बाते हैं नित आए सब यह क्या है जिक है उच्छिकए इस चौन डेन कि तर मात्रा में प्रोटीन या दॉट। के अतिरिक्त ग्लूबर प्रोटीन के अतिरिक्त ग्लूबर प्रोटीन होते हैं ठीक है प्रोटीन के अतिरिक्त इसमें ग्लूबर प्रोटीन भी होते हैं जो यह सब होता है कोशिका के ऊपरी भाग इसमें पूरा प्रोटीन भरा रहता है यह तो हो गई हमारी कोशिका चली हमारी पूरी कोशिका में भरा रहता है और दूसरा कॉंसे द्रव पाय जाता है केंद्रक द्रव यह हमारा क्या है नियुकिलियस जिसको केंद्रक कैते केंद्रक द्रव जो केंद्रक द्रव होता है वो पूरी कोशिका में नहीं सिर्फ और सिर्फ केंद्रक में पा जाता है तो जो कोशिका में द्रव होते हैं उसका नाम हम जीव द्रव रखते हैं जीव द्रव जो जीवन की काई का में आधार है अगर भगवान बहुत बुद्धिमान था अगर भगवान ने इस कोशिका के अंदर द्रव मतलब जो तरल पदार्थ होता है अगर वो नहीं भरा होता तो जैसे कि हमारा ये सब हो गया देखो योगी मैट्रोकांड्रिया केंडरक हो गया राइबो सोम हो गयां गाल्जी बॉडी हो गयी और इंडोपलाजमी क्रेटीकुलाब हो गया ये सब क्या होते आपस में चिपक जातें जैसे कि हम डcular nylon हमेशा कारे करते रहते हैं तो हमारा सरीर लिए इसमें इन्होंने बगवाने क्या किया जिव द्रवे जिसे इंग्लिस में प्रोटो प्लास्ट में कहते हैं पूरे कोशिका में उसने भर दिया ताकि यह सब एक साथ चिपके न और वो क्या गाढ़ा तरल पदार था ठीक है गाढ़े तरल पदार से सारी कोशिका के जिसको इंडोप्लास्मी क्रिटिकोरम जो अंदर प्रदवी दारिकावती यह सब सब कुछ हम आपको इद्धम डीटेल में भी पढ़ाएंगे तो अब ही हमारा इतना सौट आउट होगी है ठीक है अब हमारा लास्ट भाग क्या बसता है तीन भाग होते हैं मुख्य तीन भ अच्छा आप सोची किंद्रक मतलब किंद्रक का कारी क्या होता है आप एक दम डीटेल में जनजे कि किंद्रक के आभाओं में कोशिका की कलपना करना भी असंभो है समझ में आए तो किंद्रक बहुत बड़ा बहुत एहम भूमिकानी भाता है हमारी कोशिका के जरिए जिसस एक पेडी से दूसरी प्रेडी में जिसका स्रावर होता है, वो जिसको जीन्स पोलते हैं, जो गुर्षूतर होते हैं, ठीक है, तो उसका में कारे, में चीज़ वो किसमें रहती है, हमारे डी, इसमें रहती है, क्या हमारे केंद्रक में पाया जाता है, ठीक है, अगर केंद्रक कोशिका के बारे में भी लंबसम जान गए हैं आपको हम यह बता दे कोशिका का व्यास कितना होता है जीरो पॉइंट फाइफ मैक्रो से ट्वंटी पॉइंट जीरो मैक्रो व्यास की हमारी कोशिका होती है कोशिका के बारे में इतना जान कहें होंगी कोशिका के भाग कोशिका का इतिहास सब हमने आपको बता दिया किसने कैसे कोशिका की खोज की थी अब हम कोशिका में हमारी तीन तो मुख्य भाग जो पाया जाते हैं उसकी व्याक्या तो हमने मतलब सौरी उसको था हमने एक दम अ यह क्या है हमारा क्या है इन्वलॉप गॉल जी बाड़ी जो गॉल जी बॉड़ी होती है ठीक है जो एक समय से दूसरे जगह समान पहुचाती है यह तो नियुकिलिय से सब आप सभी जानते ही है और यह क्या है इंडो प्लास्मी क्रेटिकुलर जो इसको बोलते अंतर धानिया ठीक है अवर क्यां है हमारा सिल और मेंब्रेन को दिका है मस्तिक जो बाहरी भाग है रतीक जो ऐसे बताते हैं कर सो अजने आपको प्रकार ही बताना ना भूल गиться यह पल प्रद को एक टार्प क्योंती है क्रोड़ है ऑथ लिए तरौ कार्योटिक email जोशिवित प्राड़ी है वगरावे में पाई जाती है ठीक है हमार्वी कोशिका हमारे सरह कप्ड़िकका चलीलोऩ की नहीं बनी हो ती केlements पाते है जो पेंड मेलें, होलाकिक होसी नहीं होती है हम आप राइबोसोम के वारे में पड़ रहा थे ठीक है आप सभी को बताए हमने राइबोसोम की कोछ पहला रड़े ने सन इसको देखा राइबोसोम के कड़ों को तैरते हुए देखा ठीक है यह नियुकलिक अमल की मात्रा बहुत अधिक थी उन्होंने इसमें देखा कि नियुकलिक अमल की बादला अधिक थी जो जिसके कारण इन्होंने इसको देखा ठीक है और जो यह होता है मारे राइबोसोम इ पैज आने वाले DNA के nucleic tight protein बनाने के लिए code के रूप में कारे करते हैं और इसको क्या कहते हैं राइबोसोम में चीज क्या करता है में प्रोटीन का संसलेसर करते हैं तो राइबोसोम को हम um protein की factory भी कहते है ठीक है अब मारा राइबोसोम सों हो गया अब मारा second क्या है लाइसोसोम, लाइसोसोम के बारे में भी हम आप सभी को बताते हैं लाइसोसोम यह सबसे पहले सीडी ड्यूबे ने सन उननिस सोच चौट इस्वी में लाइसोसोम की उपस्तिती बताई थी है जिली में गीरी होती है, इसके अंदर धनी पीटी का और एक बड़ी रसधानी होती है समझ गये ना आप, और इसको आत्मघात थैली कहते हैं जिसे कि कोई किसी, जिसे हम लोग को कभी चोट वगरा लगती है तो उसी को हम लाइसोसोम कहते है लाइसोसोम का दूसरा नाम क्या है, आत्मघात की थैली, ठीक है यह अपने आपको, जितने डेट सेल्स होते हैं, सभी का खत्मा कर देती है आपको यह भी समझ में आ गया, अब हम अगला पढ़ेंगे, क्या माइट्रो कांडिया, जो यहाँ पर हमारा माइट्रो कांडिया, ठीक है, जिसको बोलते है, सूत्र कडिका भी बोलते है ठीक है, देखिए, अब इसके बारे में जानते है कोलिकर नेशन 1880C में माइट्रो कांडिया को कीटो की पेशी से अलग किया जीवाडो और नील हरेश सहवाल की कोशिकाओं के अतनी पेड़ पौधो तो ता प्राणियों में लगबग सभी जीवीद कोशिका में माइट्रोकांडिया मिलता है समझ में आए कहां कहां पे सैवाल में मिलता है पेड़ पौधों में मिलता है और हम सब में भी सब जगे माइट्रोकांडिया पाए जाता है इसमें लीपिड राइबोसोम प्रोटीन डीनने मिलते हैं जो माइट्रोकांडिया इसमें क्या होता है लीपिड प्रोटीन राइबो कहते हैं यहां काम में कोंखै अ वही क्या नम है कि उसी में जब वो जो गती होती है उसको अभी हम बता रहा है आप सभी को जिसको हम लोग वही कहते है न क्या नाम था भी नहीं आ रहा है भी बताएंगे आप सभी को तो उसी गती के उसी गती के कारण क्या होता है कि जो क्रॉस सैकल वगयरा करकी कुछ था उ Mitrochandia को हम कहते हैं अब हमारा अगला क्या है centrosome जिसको हम क्या कहते हैं तारक का है centrosome इसका मुखे क्या होताय है जो तंट्ब नहीं होता, उनका निर्माड करना तो पहले हिस्व इसके वाधे हम जानते हैं ती बावेरी ने सन 1888 में कोशिकाओं का नाम सेंट्रो सों दिया, प्रत्ते एक सेंट्रो सों दो तारक किंद्रों का बना होता है, इसे डिप्लोमो सोम भी कहते हैं तारक किंद्र किसी जिली में घीरा हुआ हो नहीं होता है या लगभग गोलाकार सनरचनाओं के होते हैं तारक काय का बाहरी गोलाकार सनरचना है तारक काय किंद्र लमसम वही है लेकिन हमें में चीज तारक काय का यह जानना है कि इसका मुख् काम क्या होता है तंतु का निर्माड करना जब कोशिका मर जाते है तो तंतु के जरी क्या करना कोशिका निर्माड करना अब हमारा अगला क्या है रसधानिया जिसको वैक्यूल्स कहते हैं आप देख सकते हैं यही हमारी रसधानी है तो वैक्यूल्स का में काम क्या होता है जित जो पकने के लिए कोशिका होती है उसका जो भाग होता है वह अधिक से ज्यादा किससे रजधानी से गीरा हूअ आवस्ता में कोशिका है अब समझ सकते हैं तो उस में जो खुंटे रश भरा रहता है ठीक है और यह क्या करती है इसका में कारे क्या है ये कोशिका को उस फूती बनाया रखती है तथा जल संतुलन अर्थात परासर नियंदर का कारे करती है ये कोशिका को क्या करती है जल नियंदर का कारे बनाया रखती है ठीक है अब हमारा क्या ये सब खतम हो गए नियूकलियस के बारे में अगर आपको जो किंदरक है और अच क्ट्रोन कुछ Hai नियंतर्त करता थीक है तो आपको solves के लिए बता रहा थे नमभे र्खी डियन ने होते हैं गुलसूत्र का निर्माड करते है इसके विभीन प्रकार के साथ गुध्य होते हैं इन घं koshika की जिनोमन कहते हैं, जिसके जरी हम क्या पता करते हैं, जिसके जरी हम पता करते हैं, कौन किसका बच्चा है, ठीक है, जो होता है, गुरसोत्र एक्स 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 वाई, उससे से पता करते हैं, तो भई, और इसको, इसको क्या कहा जाता है, इसको कोशिका क्या कहा जाता है, मस्ति कंदर्ट करता है ठीक है कि अनेक भाग होते हैं जैसे की इंचींद्रक आवरड करेता है सिकेंड होता है किंद्री का द्रव जो को पहले बताया था और क्रोमेटीन परदार्थ होते हैं मतलब बहुत आपको जानगे तो यह इतना इंपोर्टेंट है आप केंद्रक के कारे आप जानजेए यह कोशिगा के लगबग सभी जयविक कारियों का निरंतर करता है यह अनुवांसिक सुचनाओं की कोटिंग करता है जो जिवधारियों के अनुवांसिक लच्छडों को प्रशारित करते हैं ठीक है और अगला है यह प्रजन में प्रतक्षी रूप से अंतरस्थापना करता है सही बात जब प्रजनन के टाइम क्या होता है जो जीनोमन होता है वो पीडी दर भाजन अभी कोशिका विवाजन हमारे कि सूरी अभी मैं आपको गौलजी बॉड़ी के बारे में तो बता है नहीं जो गौलजी बॉड़ी होते एक जगा से दूसरे जगए हार एक चीज को पहुचाने का कारी किसका होता है? क्योंध़ी बॉड़ी का होता है ठीक है तो तोटी-फोटी कोशिकाओं के अस्थान पर नईकोशिका का निर्मार करता है।सित्र क्यicaçãoत थे हैं। और अब साल स्मौझ klub, ति कते हैं। और अर्ध सुस्त्री विभाजन जैसे कि आधा विभाजन, जो से आधा विभाजन होगा और आधा नहीं होगा, ठीक है, जो पहला मतला था सूति विभाजन जैसे कि, जो वो होते हैं, क्या बोलते हैं, कीरा की पूछ, कीरा का बच्चा जो होता है, वो सर देख लिजे, और ज से कोई गलती हो गए तो प्लीज हमें शौरी बोल रहे हैं चमा कर दीजिए क्योंकि हम भी पढ़ाई कर रहे हैं